जय हिंद साथियों। तो एसएससी जीडी कांस्टेबल में जो पोस्ट खाली रह गए थे, जो पोस्ट वेकेंट थे, उसके लिए रैली कंडक्ट कराया जा रहा है। और इससे पहले भी हमने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि रैली कंडक्ट होगा। और अभी यहाँ पर एक और नोटिस आया है और कुछ आर्टिकल्स भी आ रहे हैं, ये मैंने टेलीग्राम पर भी सेंड किया है, देख सकते हैं। तो इसकी तो पुष्टि हो चुकी है कि हाँ रैली कंडक्ट हो रहा है। तो अगर आप इसमें भर्ती होना चाहते हैं, क्योंकि देखिए बहुत ही अच्छा मौका है। रैली भर्ती में क्या होता है कि सारा काम बहुत ही फास्ट तरीके से होता है, डायरेक्ट फिजिकल के बेस पर ही आपका सिलेक्शन हो जाता है। वहाँ पर फिजिकल कराएंगे, रनिंग कुछ कराएंगे जो अपना कराना होगा उन्हें, तो फिजिकल कराएंगे, उसके बाद वहीं पर डायरेक्ट नॉर्मल सा एग्जाम लेंगे, बहुत ही नॉर्मल वो पूछेंगे और वहीं आपका रिजल्ट भी दे देंगे और उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग लेटर भी मिल जाएगी। और देखिए वैकेंसी अच्छी है, ये कांस्टेबल के पद पर ही है। जिस तरीके से एसएससी जीडी में भर्ती होती है, एसएससी जीडी में आप एग्जाम देंगे, फिजिकल देंगे, मेडिकल देंगे, तो उसके बाद बहुत सारा टाइम लगता है एसएससी जीडी की भर्ती कंप्लीट होने में। ये रैली भर्ती है तो इसमें बहुत ही फास्ट प्रोसेस होगा और कांस्टेबल जनरल ड्यूटी की ही पोस्ट है। जिस तरीके से एसएससी जीडी में कांस्टेबल के पद पर आप जाएंगे तो वही पद इसमें भी है। एसएससी जीडी वालों के साथ ही आप भी ट्रेनिंग करेंगे। तो रैली भर्ती कंडक्ट कराया जा रहा है कि जो यहाँ पर एसएससी जीडी कांस्टेबल में पद खाली हो गए थे उसी के लिए रैली भर्ती कंडक्ट कराया जा रहा है और ये आईटीबीपी में कराया जा रहा है। आईटीबीपी के अलग अलग बटालियन में कराया जा रहा है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि फिर से बता देता हूँ, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था, फिर से मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि किस बटालियन में कराया जा रहा है। उससे पहले यहाँ पर देख सकते हैं ये नोटिस है, इसमें बताया जा रहा है कि कौन कौन से यहाँ पर जो है अधिकारी नियुक्त किए गए हैं, कौन सी समिति यहाँ पर की गई है जिनके समक्ष जो है ये रैली कंडक्ट होगा। यहाँ पर देख सकते हैं पीठासीन अधिकारी, सदस्य और प्रशिक्षक, तो ये सब कुछ इसमें बताया गया है और इसको लेकर आर्टिकल्स भी आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए अभी ये उत्तराखंड को लेकर आया है कि यहाँ पर बारहवीं बटालियन में रैली कंडक्ट हो रहा है, बाकी और बटालियन में भी हो रहा है, वो मैं आपको फुल नोटिस दिखा देता हूँ। हालांकि फ्रेंड्स आप खुद से पता कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए कोई पब्लिक नोटिस जारी नहीं हुआ है, तो इसलिए आप खुद से भी पता कर लीजिएगा वहाँ पर किसी भी तरीके से, क्योंकि ये बटालियन जो है वो आपके आसपास ही होगा, क्योंकि इसी के आसपास लोकल एरिया के कैंडिडेट इसमें जा सकते हैं। तो कौन-कौन इसमें जा सकता है, कहां पर जाना है, वो मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं और आप भी वहां से पता करके चले जाइएगा। 25 सितंबर को रैली कंडक्ट होने वाला है। ये इसका फुल नोटिस था, इसमें बताया गया था कि रैली जो आपका कंडक्ट होगा वो 25 सितंबर से कंडक्ट होगा और यहाँ पर आपका जो फिजिकल होगा 9 से 10 इसके लिए रजिस्ट्रेशन होगा, एग्जाम 14 को होगा, रिजल्ट 16 को आएगा और मेडिकल आपका जो होगा वो 17 अक्टूबर को आएगा, 25 अक्टूबर को फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी और आप भी एसएससी जीडी वालों के साथ ही ट्रेनिंग पर चले जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कौन-कौन से इसमें बटालियन थे, लगभग सभी में कंडक्ट होंगे। तो अगर आप जाना चाहते हैं इसमें जरूर जाइएगा। देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, इसमें फोर्थ बटालियन, यहाँ पर देखिए कौन-कौन से बटालियन दिए गए हैं। अरुणाचल प्रदेश के 1 2 3 4, अरुणाचल प्रदेश के 4 बटालियन में रैली कंडक्ट होगा। सिक्किम के 11वें बटालियन में कंडक्ट होगा। हिमाचल प्रदेश में देख सकते हैं 2 बटालियन में कंडक्ट होगा, सेकंड बटालियन और 17वीं बटालियन। और लद्दाख में देख सकते हैं 5वीं बटालियन में कंडक्ट होगा, जो कि लेह में स्थित है। और उत्तराखंड में देख सकते हैं तीन बटालियन में कंडक्ट होगा, एक फर्स्ट बटालियन, उसके बाद बारहवीं बटालियन जो कि उत्तरकाशी के लोग यहाँ पर जा सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं चौदह बटालियन जो कि पिथौरागढ़ के लोग जा सकते हैं। तो देखिए ये पूरा है, इसमें देखिए कौन कौन जा सकता है, यहाँ पर आप अपना डिस्ट्रिक्ट देख लीजिएगा, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसी के बटालियन में आप जाइएगा। जैसे यहाँ पर देखिए मैं मान लेता हूँ कि आप उत्तरकाशी से हैं, अगर आप उत्तरकाशी से हैं तो आप इस बारहवीं बटालियन में जाइएगा जो कि मालती में स्थित है। अगर आप पिथौरागढ़ से हैं तो आप इस चौदहवीं बटालियन में जाइएगा जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है। अब देखिए आप यहाँ से हैं तो यहीं पर जाइएगा, आपके बहुत ही नज़दीक होगा क्योंकि पिथौरागढ़ में यह भी स्थित है। तो लोकल एरिया वालों को ही इसमें बुलाया जा रहा है, तो ये जो है आप वहाँ पर पता कर सकते हैं, ज़्यादा दूर नहीं होगा, किसी भी तरीके से आप पता कर सकते हैं। तो वहाँ पर आप जा सकते हैं, भर्ती होने का अच्छा मौका है। अब देखिए बहुत सारे लोग कहेंगे कि क्या दूसरे स्टेट वाले जा सकते हैं या फिर नहीं। देखिए दूसरे स्टेट वालों का तो मैं नहीं बता सकता, इन ये लोग जा सकते हैं क्योंकि इसमें लोकल एरिया वालों को ही बताया गया है और इसलिए शायद इन्होंने वेबसाइट पर भी ये नोटिस पब्लिक नहीं किया है क्योंकि ये लोकल एरिया वालों को ही बुलाकर वहीं पर रैली कंडक्ट करा लेंगे। तो आप अगर यहाँ से हैं तो आप जा सकते हैं। बाकी अच्छी वैकेंसी है क्योंकि देखिए ये तिब्बत बॉर्डर है, तो तिब्बत बॉर्डर के लोकल एरिया को ही ये ले रहे हैं ताकि ये वहीं पर इनकी ड्यूटी भी वहीं पर लग जाएगी, इन्हें कहीं जाना भी नहीं पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर उत्तरकाशी से हैं तो यहाँ पर उत्तराखंड में तिब्बत बॉर्डर पर आपकी ड्यूटी भी लग जाएगी। तो चलिए आप जा सकते हैं पता करके, हमने आपको बता दिया, एक नोटिस भी दिखा दिया। कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा। और देखिए एज लिमिट को बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, तो अट्ठारह से तेईस जनरल एज लिमिट होता है, तो आप अगर अट्ठारह साल के हैं तो जा सकते हैं। बाकी ओबीसी को तीन साल की छूट होती है तो छब्बीस साल वाले भी जा सकते हैं। तो जो एसएससी जीडी में एज लिमिट था, अगर आपका एज लिमिट उतना है तो आप वहां पर जा सकते हैं। बाकी आप वहां पर जाने के बाद ही पता कर सकते हैं कि क्या इसका क्वालिफिकेशन है, क्या क्राइटेरिया है, क्या क्या वहां पर होगा। तो अगर आपके नज़दीक है तो आप वहां पर जाके पता कर लीजिएगा। अभी ऑनलाइन इसका कुछ भी नहीं दिया है, कुछ नोटिस हमारे पास आया तो हमने आपको इन्फॉर्म कर दिया क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, भले ही यहाँ पर बगल में होगा। चलिए बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।